हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवशंकर और Diksha Academy Mundra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो क्वेश्चन है वो A.P का क्वेश्चन है। If the sum of first m terms of an AP, कोई A.P है उसकी पहली जो एम टर्म्स हैं उनका सम इज द सेम, बराबर है as the sum of its first n term, उसी की एन टर्म के सम के इक्वल है। तो बोल रहा है कि आपको दिखाना है कि अगर उन दोनों टर्म्स को जोड़ दिया जाए, यानी m प्लस एन कर दिया जाए, मान लो पहली पांच टर्म का जोड़ बराबर बता रहा है कि वो दस टर्म के जोड़ के, तो बोल रहा है पाँच और दस टर्म यानी पंद्रहवीं टर्म का जो योग है वो जीरो होगा, ऐसा प्रूव करो। तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। हमें सम का फॉर्मूला आना चाहिए एस एन। एस एन क्या होता है हमारा, n by two upon two a plus n minus one into d, ये एस एन का हो गया। और एक फर्स्ट एम टर्म दी हुई है तो एन की जगह हम एम लिख देंगे तो एक एस एम का हो जाएगा, m by two upon two a plus m minus one into d. ये दो फॉर्मूले हो गए। अब ये दोनों बोल रहा है कि इक्वल हैं, यानी n by two two a plus n minus one into d, पहली एन टर्म का योग जो है वो इक्वल है two a plus m minus one into d इसके, ठीक है। तो फिर हमें प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है एस एम प्लस एन जो है वो इक्वल टू जीरो, और एस एम प्लस एन क्या होगा, m plus n by two, इस फॉर्मूले के हिसाब से m plus n by two upon two a plus m plus n minus one d, ये इक्वल टू जीरो आना चाहिए हमारा, तो हमारा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। तो अभी हमारे को दी हुई कंडीशन है ये दोनों इक्वल हैं, तो मैं क्या करता हूँ इस टू से इस टू को काट देता हूँ। कैसे, ये इधर डिवाइड में उधर जाएगा मल्टीप्लाई में, तो टू से टू कट जाएगा। अब मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ, two a n plus n into n minus one into d, उस साइड में रह गया टू ए एम, फिर एम को अंदर करेंगे तो m into m minus one into d, ये हो गया। अब मैं इन सभी टर्म्स को पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ और फिर इसको इधर ले आऊँगा, तो two, two a n plus n square minus n और डी, इधर हमारा टू ए एम, डी को, डी को छोड़ देता हूँ, एम को अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ तो एम स्क्वायर माइनस एम और बाहर आ गया हमारा डी। अब मैं इन सारी इक्वेशंस को इधर ले जाता हूँ, इधर रह जाएगा जीरो, तो टू ए एन और माइनस हो जाएगा टू ए एम, ठीक है। फिर ये वाला प्लस plus n square minus n d, और इसको इधर लाऊंगा तो minus m square minus m d, और इक्वल के उस साइड रह गया ज़ीरो। ठीक है, अब हम कोशिश करेंगे ऐसा बनाने की इसको। तो पहले इसमें से मैं कॉमन ले लेता हूँ, जो निकल रहा है टू ए कॉमन निकल रहा है, तो ये हो गया हमारा एन माइनस एम प्लस इन दोनों में से डी कॉमन निकल रहा है तो मैं डी कॉमन निकाल लेता हूँ, अंदर क्या बच गया n square minus n minus m square minus m, और डी आ गया बाहर कॉमन, और इस माइनस से ये तो माइनस का हो गया और ये हो गया प्लस का। ठीक है, इस तरीके से मैंने डी कॉमन लिया तो ये, और इसको ब्रैकेट लगा रखी थी, ब्रैकेट हटा दी, इक्वल टू ज़ीरो। अब देखो two a n minus m plus square वाले एक साथ कर देते हैं, n square minus m square, फिर minus n plus m d equal to zero. अब क्या करता हूँ, a square minus b square की आइडेंटिटी लगा देता हूँ, two a n minus m, फिर प्लस एन माइनस एम और एन प्लस एम। ठीक है, और ये इसको आगे पीछे लिखेंगे तो हम प्लस एम और माइनस एन है। ठीक है, और बाहर डी है इक्वल टू ज़ीरो। अब देखो एन माइनस एम इधर है और इन दोनों में से अगर मैं कॉमन निकालना चाहूँ तो एन माइनस एम है और इधर है एम माइनस एन, उल्टा है, तो मैं अगर इसमें से माइनस कॉमन लूँगा तो एम तो माइनस का हो जाएगा और एन हो जाएगा प्लस का, फिर ये उल्टा हो जाएगा। तो देखो कैसे करना है, two a n minus m plus n minus m और n plus m, minus common लिया तो बाहर माइनस आ गया और एन हो गया प्लस का और एम हो गया माइनस का, और आ गया बाहर डी इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, अब देखो अगर इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो एन नेगेटिव हो जाएगा और एम पॉजिटिव हो जाएगा, सेम हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने माइनस कॉमन ले लिया। अब एन माइनस एम यहाँ भी है यहाँ भी है, इन दोनों में से बाहर कॉमन ले लेता हूँ, two a n minus m plus n minus m common ले लिया मैंने। अब अंदर रह गया n plus m minus one और बाहर रह गया डी और इक्वल टू ज़ीरो। अब ये और ये दोनों में से कॉमन लेके मैं उधर ले जाता हूँ, तो इधर बच जाएगा हमारा two a plus n plus m minus one d और इक्वल टू ज़ीरो। देखो कॉमन लिया मैंने पहले और कॉमन लेके मैं इक्वल के उस साइड में ले गया, तो इधर मल्टीप्लाई में कॉमन के उधर डिवाइड में जाएगा ज़ीरो के, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अब ज़ीरो हो गया। अब देखो अब हमारा लगभग उसी के इक्वल आ गया। अगर आप मैंने जो आपको बताया था ये रहा, देखो ये रहा, ठीक है, इसके जैसा ही हो गया अब हमारा टू ए और n plus m minus one into d. ठीक है, और यहाँ भी ऐसा ही हो गया। अब हम क्या करते हैं, अब हमारे को इसको तो दिखाना है ब्रैकेट के अंदर। ठीक है, मैं दोनों साइड क्या करता हूँ, m plus n by two से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। देखो टू ए प्लस ये तो है ही हमारे पास, हमें m प्लस एन या एन प्लस एम कैसे आगे पीछे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं m प्लस एन लिख देता हूँ और माइनस वन ऐसे का ऐसा रहने देता हूँ और d कॉमन है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इधर n, m plus n by two, हमें यही चाहिए ना, तो मैंने इससे मल्टीप्लाई कर दिया और m plus n by two से मैंने zero को मल्टीप्लाई कर दिया। तो इक्वलिटी का रूल होता है ना कि हम दोनों साइड किसी भी नंबर से प्लस कर सकते हैं या मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। तो दोनों नंबर से हमने ये m plus n by two और m plus n by two दोनों साइड में मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये तो zero से मल्टीप्लाई हो गया, ये क्या हो गया इधर zero, और इधर हमारा फॉर्मूला बन गया m plus n by two upon two a plus m plus n minus one into d equal to zero आ गया। तो ये एस एम प्लस एन का फॉर्मूला हो गया, S m plus n equal to आ गया हमारा zero, ठीक है, ऊपर वाले के हिसाब से। तो इस तरीके से हमें ये क्वेश्चन प्रूव करना था। आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel Diksha academy Mundra. Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।